हेलो डियर स्टूडेंट, आइए शुरुआत करते हैं UP board class eleven poetry के सेकेंड चैप्टर The Scholar से। कंपोज्ड बाय रॉबर्ट साउदी। ये पोएम रॉबर्ट साउदी द्वारा लिखी गई है। पोएम शुरू करने से पहले पोएम का बैकग्राउंड देखते हैं। तो इस पोएम का बैकग्राउंड कुछ इस प्रकार है। Scholar का मतलब होता है विद्वान। अब जो कवि है वो अधिकतर अपना समय पास्ट के बीते पास्ट के कवियों के साथ उनकी रचनाओं में, उनकी किताबों में अपना समय व्यतीत करता है। वह अपने आप को उनका बहुत ऋणी मानता है और लगभग उनके साथ उनकी ही पुस्तकों में खोया रहता है। उन्हीं के बारे में लेखक ने इस पोएम में वर्णन किया है। चलिए पोएम शुरू करते हैं। My days among the dead are past. मेरा जो समय है वो उन बीते हुए कवियों के साथ व्यतीत हुआ है। माई डेज मेरा दिन, एमंग बीच में, डेड are past जो मरे हुए कवि हैं उनके लिए कहा गया है। तो my days among the dead are past, मेरा जो समय है उन मरे हुए कवियों के, वो पास्ट के कवियों के साथ व्यतीत हुआ है। Around me I behold, around me अपने चारों ओर, आई मैं, बिहोल्ड माने सी, अपने चारों ओर मैं देखता हूँ। Where are these casual eyes are cast. Casual का मतलब होता है आकस्मिक, कास्ट माने फेंकना या फिर नज़र जाना। जहाँ कहीं भी मेरी आकस्मिक नज़र जाती है, the mighty minds of old, तो मैं उन कवियों की, उन बीते हुए कवियों की रचनाओं में अपने आप को घिरा हुआ पाता हूँ। माई नेवर फेलिंग, नेवर माने कभी नहीं, फेल माने असफल, फ्रेंड्स मित्र। वे मेरे कभी ना असफल होने वाले मित्र, मुझे कभी धोखा ना देने वाले मित्र। With whom I converse day by day, जिनके साथ मैं दिन रात बात किया करता हूँ। With them I take delight in weal, delight का मतलब प्रसन्न, वील आनंद होना। जब मैं उनके साथ उनकी रचनाओं को पढ़ करके प्रसन्न होता हूँ तो मैं उसमें आनंद लेता हूँ। And seek relief in woe, और जब मैं दुखी होता हूँ तो मैं उनकी रचनाओं को पढ़ करके राहत खोजता हूँ। And while I understand and feel, understand समझना, फील महसूस करना, और जब मैं समझता हूँ और महसूस करता हूँ, how much to them I owe, कि मैं उनका कितना ऋणी हूँ, मैं उन कवियों का कितना ऋणी हूँ। My cheek have often been bedew with tears of thoughtful gratitude, तो मेरे आँख से आंसू निकल आते हैं और मेरे गाल आंसू रूपी ओस से गीले हो जाते हैं। My thoughts are with the dead, with them, मेरे विचार उन मरे हुए कवियों, उन पास्ट के कवियों के साथ हैं। I live in long past year, जिनके साथ मैं पिछले कई वर्षों से रहा हूँ।
Past, लॉन्ग पास्ट ईयर्स मतलब कि पिछले कई वर्षों से जो कवि रहता है वो उन कवियों के साथ रहता है, उनकी रचनाओं में खोया रहता है। तो वही कवि कहता है कि जो मेरा विचार है वो उन मरे हुए कवियों के साथ है जिनके साथ मैं पिछले कई वर्षों से रह रहा हूँ। देयर वर्च्यू लव, वर्च्यू का मतलब होता है गुण, उनके वर्च्यू से मैंने लव किया, उनके गुणों से मैंने प्रेम किया। देयर फॉल्ट्स कंडम, और उनकी बुराइयों की आलोचना की। Partake their hopes and fears, और उनके आशा और उनके भय में मैंने भाग लिया। And from their lesson seek and find interaction with an humble mind. Humble mind माने विनम्र भाव, इंटरेक्शन निर्देश। और जब मैंने उनकी रचनाओं को बड़े ही विनम्र भाव से पढ़ा तो मैंने पाया, मैंने उनके समीप, उनके पास अपने आप को पाया, उनकी आशा में और उनके भय में, यानी कि मैं उन कवियों के साथ हमेशा रहा, उनकी रचनाओं के जरिए उनके साथ हमेशा उनके भय में और उनके आशा में, यानी कि उनके सुख और दुख दोनों में मैं उनके साथ रहा। My hopes are with the dead anon, मेरी, मेरी आशाएँ उन मरे हुए कवियों, उन पास्ट के कवियों के साथ हैं। एनन, एनन का मतलब होता है शीघ्र। My place with them will be, और शीघ्र मेरा स्थान भी उनके साथ होगा। कवि कहता है मेरी जो आशा है वो उन मरे हुए कवियों के साथ है और शीघ्र ही, यानी कि जब मैं भी मर जाऊंगा तो मैं उन कवियों के साथ होऊंगा। तो my place with them will be, शीघ्र ही मेरा स्थान उनके साथ होगा। And I with them shall travel on through all futurity, और पूरे भविष्य की मैं उन कवियों के ज़रिए यात्रा करूंगा, यानी कि उनके ज़रिए मैं पूरे भविष्य की यात्रा करूंगा। Yet leaving here a name I trust that will not perish in the dust, और मेरा जो नाम है वो नष्ट नहीं होगा। पेरिस का मतलब होता है नष्ट ना होना। पोएट कहता है, कवि कहता है कि yet leaving here a name, मरने के बाद इधर मैं भी अपना नाम छोड़ जाऊंगा, मतलब कि जब मैं उनके साथ यात्रा करूंगा, मैं उन कवियों के साथ भ्रमण करूंगा पूरे फ्यूचर की, तो मैं भी अपना नाम छोड़ जाऊंगा। और I trust, मुझे विश्वास है, that will not perish, perish का मतलब होता है नष्ट होना, डस्ट का मतलब होता है धूल, तो मेरा नाम कभी नष्ट नहीं होगा, कभी धूल में नहीं मिलेगा, अर्थात मैं भी उन कवियों की तरह अमर हो जाऊंगा।